रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। बीना नदी में रस्सियों से बंधा हुआ मिला अज्ञात नरकंकाल। हत्या की संभावना क्षेत्र में एक माह में मिला दूसरा शव। begumganj. गुरुवार की शाम को ग्राम बर्री खुर्द के पास बीना नदी के किनारे पर एक पेड़ से अटका हुआ नरकंकाल मिला, जिसके दोनों पैर रस्सियों से बंधे हुए थे एवं कमर पर एक भारी पत्थर भी बंधा हुआ पाया गया। पुलिस द्वारा अज्ञात सबको बरामद कर ग्राम चौकीदार की सूचना पर मर्ग कायम किए जाने के उपरांत विवेचना जारी है। पुलिस सूत्रों के मुताबिक ग्राम बर्री खुर्द में के पास बीना नदी किनारे एक कोहे के पेड़ में उलझा हुआ मिले अज्ञात शव के दोनों पांव रस्सियों से बंधे हुए थे एवं कमर पर एक बड़ा सा भारी पत्थर बंधा हुआ था। संभवतः सब एक माह पुराना बताया जा रहा है, जो गिरदगंज की ओर से बहकर आना प्रतीत हो रहा है। ग्राम चौकीदार की सूचना पर पुलिस ने मर्ग कायम किए जाने के उपरांत एफएसएल की टीम को सूचना देकर बुलाया और स्थल परीक्षण के बाद सबका भी बारीकी से मुआयना कराया गया। इसके उपरांत सबको पोस्टमार्टम कराया गया और सबकी फोटोग्राफी कराकर सबको दफन करवा दिया गया। जिन परिस्थितियों में नरकंकाल मिला उसकी हत्या की आशंका व्यक्त की जा रही है। उल्लेखनीय है, करीब एक माह पहले ही बीनापुर के कौला पुल में एक अज्ञात युवक का हत्या कर सब फेंका गया था। उसके बाद उसकी पहचान सागर निवासी ढाबा संचालक के रूप में हुई थी। करीब एक माह बाद एक और नरकंकाल के रूप में मिलने से क्षेत्र में चर्चाओं का दौर शुरू हो गया है। इस संबंध में एसडीओपी ओपी त्रिपाठी जी का कहना है, सबकी स्थिति को देखकर लग रहा है संभवतः हत्या हो सकती है। सबके करीब एक माह पुराना होगा, पोस्टमार्टम कराया जा रहा है, इसके बाद स्थिति स्पष्ट होगी। विदिशा से हमारे संवाददाता रवि चौरसिया की रिपोर्ट। भगत सिंह कॉलोनी के पास हादसे में मौत के बाद लोगों ने किया चक्का जाम। 12 घंटे में दो हादसे, दो लोगों की मौत के बाद उग्र हुए रहवासी। हाईवे पर बेहतरीन खड़े वाहनों से होते हैं अक्सर हादसे। ईदगाह के आगे भगत सिंह कॉलोनी के नजदीक सुबह के समय सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई। इसके पहले भी इसी जगह पर एक और हादसा हुआ था जिसमें एक वृद्ध की मौत हो गई थी। 12 घंटे के दौरान दो व्यक्तियों की मौत के बाद यह रह रहे रहवासी उग्र हो गए। उन्होंने सड़क पर जाम लगाते हुए उग्र प्रदर्शन किया। रहवासियों का कहना है कि अक्सर वाहनों को बेतरतीब खड़े होने की वजह से हादसे होते रहते हैं। एक साथ दो मौत होने के बाद लोगों का सब्र टूट गया और उन्होंने यहां से खड़े ट्रक और अन्य वाहनों के खड़े होने से रोकने की मांग की।
ऐसा न होने की सूरत में और भी ज्यादा उग्र प्रदर्शन और तोड़फोड़ करने की चेतावनी दी। रहवासियों ने चक्का जाम की सूचना मिलने के बाद कोतवाली थाना टीआई पुलिस दल बल के साथ मौके पर पहुंचे, लोगों को समझाइश दी, बायनों को हटाने के आश्वासन के बाद जाकर लोग शांत हुए। विदिशा से हमारे संवाददाता रवि चौरसिया की रिपोर्ट। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट। खाचरोद में ट्रक पलटा, सड़कों पर बड़े हुए गड्ढे बने दुर्घटना का सबब। खाचरोद में रात्रि करीब दो बजे के आसपास एक लोहे के तार से भरा एक ट्रक बगलामुखी आश्रम के पास पलट गया। दुर्घटना सड़कों में हुए गड्ढों से घटित हो रही है। गनीमत यह रही कि ड्राइवर और कंडक्टर में किसी भी प्रकार की चोट नहीं आई, परंतु ट्रक पूरी तरह से नष्ट हो गया। बताया जा रहा है रात में सड़क के गड्ढों में ट्रक का पत्ता टूट गया था और दुर्घटना घटित हो गई। नागदा से हमारे संवाददाता संजय शर्मा की रिपोर्ट।